यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे मस्कार मैं शुतियंगद और आप देख रहे हैं एवन न्यूस बिहार कुरोना वाइरस की दूसरी लहर के बीच देश भर में 18-44 साल के लोगों के लिए भी वैक्सिनेशन का दौर शुरू हो चुका है हाला कि कुरोना वैक्सिन की कमी की वज़ा से पिछले कुछ दिनों में वैक्सिनेशन के रफ्तार में कमी देखने को मल रही है और अधिकांस वैक्सिनेशन सेंटर्स पर लोगों की भीर बेकाब हो रही है यही नहीं कई जगा तो स्पताल परशासन या फिर वैक्सिनेशन सेंटर को पुलीस की मदद लेनी पर रही है इस भी सिवान जिले महराज गंज के SKJR हाई स्कूल में आज से 18 से 44 साल के लोगों का वैक्सिनेशन सुरू हुआ तो काफी संख्या में लोग पहुँच गये दरसल काफी संख्या में लोगों ने वैक्सिनेशन के रजिस्ट्रेशन करवाया था जब ज़्यादा भीर से हालात बिगरने लगे तो अस्पताल परिशासन को पुलीस बुलानी परी और तब जाकर वैक्सिनेशन का काम ठीक से हो सका और वहां मौझूद लोगों से क्रोना गाइडलाइन का पालन करवाने की कोशिस की अधिक जानकारी के लिए आप बने रहें एवन यूज के साथ यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे ताकि हमा को खबरों से अपडेट रख सके धन्यवाद